Jai Hind aspirants, I Ruby Thakur welcome you to SSBCrackExams channel and I'm here with the new topic. So आज हम बात करने जा रहे हैं, कैबिनेट ने रिसेंटली पास किया है PAN 2.0 Project. तो चलिए जानेंगे कि क्या फर्क है नए पैन में और पुराने वाले पैन में, और क्या सबको एक नया पैन अब इशू कराना पड़ेगा। तो चलिए जानते हैं डिटेल में। So Union Minister Ashwini Vaishnaw, इन्होंने अनाउंस किया कि गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस कर दिया है PAN 2.0 Cabinet Committee on Economic Affairs, जिसको चेयर कर रहे थे Prime Minister Modi जी। इन्होंने ही Income Tax Department का ये प्रोजेक्ट था PAN 2.0, इसको फाइनली अप्रूव कर दिया गया है। सो, प्रोजेक्ट क्या है? Permanent account number, we all know PAN का फुल फॉर्म है, और इनका जो मेन विजन आप कह सकते हैं, ये बनाना चाहते हैं पैन कार्ड को अपना common business identifier. We all know इस पर्टिकुलर टाइम पे India is all known for digitalisation, और यहाँ पर भी हम डिजिटल india के विजन को ध्यान में रखते हुए यस ये जो है नया वाला जो पैन है इसको अलाइन किया जाएगा। हर एक मींस आगे हम बात करेंगे कुछ ऐसे फीचर्स डाले जाएंगे, क्यूआर कोड डाला जाएगा उसके अंदर, ताकि प्रॉपरली फिजिकल कॉपीज बंद कर दी जाएंगी, स्कैन करके ही आप अपने पैन कार्ड को देख सकते हैं। Done with that. तो सबसे पहले जानते हैं ये पैन जो है ये होता क्या है। So this is abbreviation use किया जाता है परमानेंट अकाउंट नंबर से। Income Tax Department इसको इशू करता है। अल्फा न्यूमेरिक होता है, अल्फाबेट्स और न्यूमेरिकल्स का ये कॉम्बिनेशन होता है। 10 डिजिट यूनिक नंबर ये रहता है, और ये एक पर्टिकुलर इंसान की सारी की सारी फाइनेंशियल एक्टिविटीज जो पेमेंट्स के रिलेटेड चाहिए रहते हैं उनके ऊपर सारा टैप करता है। डन। सो नाउ दीज, ये रहा एक तरह का पैन, लेकिन ये अलग अलग पार्ट्स में बटा। फॉर एग्जाम्पल पहले जो हमारे तीन ये है ए एफ जेड है, जैसे इसके अंदर ये एक पैन कार्ड आप समझ लिए, तो कोई भी ए से लेके जेड तक जो है ये अल्फाबेट्स होंगे, कैपिटल में ये मेंशन होते हैं। फोर जो अल्फाबेट होता है वो कुछ भी हो सकता है, P F C H A T, इनमें से अगर किसी नॉर्मल इंडिविजुअल का अगर पैन है तो that will be by the, तो यहाँ पे वर्ड आएगा, अल्फाबेट आएगा पी। अगर किसी फर्म के नाम पे पैन कार्ड इशू है तो यहाँ पे अल्फाबेट आएगा एफ। अगर कंपनी के नाम पे सी, एच यू एफ के नाम पे तो एच, एसोसिएशन है कोई तो ए और टी है ट्रस्ट। तो फोर्थ जो हमारा अल्फाबेट है वो डिसाइड करेगा इनमें से किस कैटेगरी में जो है पैन इशू कराया जा रहा है। डन। नेक्स्ट है हमारा क्या, दैट इज द के, पहला letter of the applicant surname. जो भी एप्लीकेंट है, फॉर एग्जांपल अगर मेरा नाम है रूबी ठाकुर, तो ठाकुर टी जो है वो यहाँ पे आएगा। So this will be the alphabet जो आपके सरनेम का पहला अल्फाबेट होगा। Then this is the 7190, तो ये कोई भी अगेन जीरो से वन से लेके 999 तक क्या होगा, ये जो है ट्रिपल जीरो वन से लेके चार बार नाइन यहाँ तक क्या होगा, कोई भी यहाँ पे डिजिट्स डाले जा सकते हैं। और लास्ट में है के, that is the check digit. ठीक है जी। सो ये रहता है एक पैन कार्ड के जो भी आपका पैन नंबर आपको इशू किया जाता है।
नाउ बात करते हैं कि PAN 2.0 Project क्या। सो आप जानते हैं कि जो परमानेंट अकाउंट नंबर है या जो पैन नंबर है वो इशू कराया जाता है अंडर 1972 का सेक्शन 139A Income Tax Act है, उसी के अंडर इसको इशू किया जाता है। एक टैक्स पेयर के लिए आइडेंटिफिकेशन नंबर है, यूनिक रहता है, किसी का भी जो पैन नंबर है वो सेम नहीं होता है। सिमिलरली अब जो PAN 2.0 आया है इसके अंदर आएंगी अब टेक्नोलॉजीज अपग्रेड। डन। जितनी भी आज तक हमारा जितने हमारे पैन टैन सर्विस सिस्टम थे, जो एक्टिविटीज थी, अब उनके अंदर अपग्रेडेशन आएगी विद द न्यू टेक्नोलॉजीज। तो यस डिजिटलाइजेशन, तो यस ऑफ कोर्स इसको भी डिजिटलाइज कर दिया जाएगा। सो, बात की जाए तो दिस ये एक ई गवर्नेंस इनिशिएटिव है, किस चीज के लिए? Re engineering the business processes of tax payer registration services. और गवर्नमेंट ने इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए रखा है 1435 करोड़ रुपीस। ठीक है जी। टैक्स पेयर रजिस्ट्रेशन सर्विसेज को और ज्यादा एनहेंस किया जाएगा, फाइनेंशियल एक्टिविटीज को एक ही जगह टैप किया जाएगा। डन। रिवैम्प पैन ये एक क्यूआर कोड फीचर के साथ आएगा। सो फॉर एग्जांपल ना पहले आप जानते हैं कि फिजिकल कॉपीज आपको पैन की दिखानी पड़ती थी, बट नहीं, अगर आपके पास अब क्यूआर होगा so simple it will be scan, और जैसे स्कैन होगा तो आपका पूरा का पूरा डिटेल जो पैन नंबर है, पैन कार्ड है, वो सब सामने आ जाएगा। तो quick scans done, online functionality हो जाएगी, करेक्ट। इकोनॉमिक सिस्टम पूरा का पूरा डिजिटलाइज हो जाएगा, बिकॉज जब भी हम आज के टाइम पे कोई बैंकिंग रिलेटेड, जैसे आप 18 प्लस हो जाते हैं सबसे पहले आपको पैन कार्ड के लिए बोला जाता है। डन। जितने भी मान लीजिए कोई एक बच्चा है, ठीक है, वो ही इज नॉट 18, जितने भी उनके अगर कोई एस आई पीज भी हैं, कोई कुछ भी बैंक के साथ रजिस्ट्रेशन, एज सून एज वो बच्चा जो 18 का होता है सबसे पहले पैन के लिए ही अप्लाई किया जाता है, because as soon as you turn 18 आपको इन सब चीजों में एनरोल करना होगा, वरना आपकी कोई भी चीज जो है लीगली जो है वो उसमें सेट नहीं आती है। डन। तो पूरा डिजिटल होगा, सिक्योर होगा, इफेक्टिव होगा। डन। नाउ नेक्स्ट बेनिफिट क्या होगा? देखिए जो टैक्स पेयर्स है उनको डिजिटल एक्सपीरियंस, एंड सबसे बड़ी बात जब भी हम डिजिटलाइजेशन की बात करते हैं तो सबसे पहले ईज ऑफ एक्सेस और fast services. Done. So physical copy को इशू कराने में या तो नॉर्मली आप अप्लाई कीजिए, आपको क्यूआर कोड मिल जाए तो ऑफकोर्स आपका जो सिस्टम है या जो एप्लीकेशन है वो बहुत ज्यादा ईजी हो जाती है। क्वालिटी के अंदर हमें इंक्रीज देखने को मिलता है। नया पैन है वो फंक्शन करेगा एज अ यूनिवर्सल आइडेंटिफायर। जितनी भी हमारी पेमेंट्स होंगी, देखिए ऑनलाइन चीजों का यही फायदा है कि आप हर एक जगह पर उसको अपलोड करेंगे तो जितने भी बिजनेस रिलेटेड एंगेजमेंट्स हैं उन सबके लिए कॉमन आइडेंटिफायर आ जाएगा, that is our PAN. Done. So जब मिनिस्टर वैष्णव जो है वो इस डिसीजन को अनाउंस भी कर रहे थे उस पर्टिकुलर टाइम पे ही टॉक्ड अबाउट द अपग्रेड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया क्यूआर कोड को ऐड किया जाएगा। एक और चीज इसमें बोला गया है कि जो भी टैक्स पेयर्स है इसमें से कोई भी सर्विस जो है पेड नहीं होगी, टोटली फ्री कराया जाएगा। सिक्योरिटी को एनहांस कराया जाएगा, बिकॉज डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर जब भी आता है तो सबसे पहले हमें साइबर फ्रॉड्स का ध्यान रखना होता है, करेक्ट। तो प्रोटेक्शन और ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी। जितने भी हमारी पैन और टैन के रिलेटेड एक्टिविटीज है, जहां जहां हमें पैन कार्ड की जरूरत है, क्या टैन कार्ड की जरूरत है, टैन नंबर की जरूरत है, उन सबको एक ही प्लेटफॉर्म के अंदर किया जा सकता है। सो ऑफ कोर्स एक यूनिफाइड इकोसिस्टम आपको मिलेगा, यूनिफाइड पोर्टल उसके लिए मिलेगा, जो प्रोसेसेस है बहुत ज्यादा इजी हो जाते हैं, सिक्योर हो जाते हैं और फास्ट हो जाते हैं। डन। सो एग्जिस्टिंग सिस्टम है उसको अपग्रेड किया जाएगा तो ऑफकोर्स डिजिटल बैकबोन, तो नया एक तरीका लाया जा रहा है कि किस तरह से इसे कॉमन बिजनेस आइडेंटिफायर बनाया जाएगा। सो एक यूनिफाइड पोर्टल, ठीक है, कंप्लीटली पेपरलेस रहेगा, ऑनलाइन ये सिस्टम रहेगा। जैसे पहले आपको कार्ड मिलता था, स्लिप्स, अब ऐसा कुछ भी नहीं होगा, directly will be getting this, online ही ये हो जाएगा। देन हालांकि और बहुत ज्यादा इसके ऊपर हमें डिटेल्स नहीं है, बट जितना जितना भी हमें गवर्नमेंट के द्वारा पता लगा है तो उसी पे हम बात कर रहे हैं। ग्रीवेंस रिड्रेसल सिस्टम जो है उसको अपडेट किया जाएगा। डाटा प्रोटेक्शन के लिए PAN data vault system setup किया जाएगा। यूनिफाइड पोर्टल मैंने आपको ऑलरेडी पहले ही बता दिया है। सो बेसिकली अगर फीचर्स की बात करें तो स्ट्रीमलाइन प्रोसेसेस, ठीक है, जो भी एक ही आपको पोर्टल दे दिया जाएगा, जितनी भी टैक्स पेयर्स है आपको वही रजिस्टर करना है। डाटा कंसिस्टेंसी, एक जैसे मैंने आपको बताया कॉमन आइडेंटिफायर बनाने का इसका मेन रीजन है, तो ये सारे के सारे जो एक सिंगल सोर्स हो जाएगा। Eco friendly approach, paperless system रखा गया, टोटली ऑनलाइन होगा, कोई भी फिजिकल कॉपी इसके लिए प्रोड्यूस नहीं जाएगी। एनहांस सिक्योरिटी, तो पेपरलेस सिस्टम से तो कोई कॉपी या इन सब चीजों के ऊपर ध्यान नहीं दिया जाएगा, ऑफकोर्स आप आराम से इस पे काम कर सकते हैं। एंड uh, एक और जो सबसे बड़ा क्वेश्चन आएगा कि क्या जिनके पास ऑलरेडी पैन है उनको नए के लिए अप्लाई करना होगा, तो बिल्कुल भी नहीं। कैबिनेट ने ये इंश्योर किया है कि जो एग्जिस्टिंग पैन्स हैं वो आपके लिए ऑफकोर्स वैलिड है। सो वो वैलिड है, बस होगा क्या कि उसके अराउंड का जो हमारा सारा फिजिकल सिस्टम है, जो उसका इकोसिस्टम है पैन के, वो सारी एक्टिविटीज चेंज हो जाएगी। हाँ, और दूसरी बात, जब भी अपडेट आएगा तो ऑफकोर्स वो भी गवर्नमेंट ही करेगी without any cost. Done. So अगर अब इस पर्टिकुलर टाइम पे बात करें तो 78 करोड़ मींस 98% ऑफ पैन जो ऑलरेडी इशू किए जा चुके हैं सिंस 1972। तो अब अपग्रेड अगर होता भी है तो बेटर डिजिटल एक्सपीरियंस हमें देखने को मिलेगा। जो एग्जिस्टिंग पैन होल्डर्स हैं उनको इस पर्टिकुलर टाइम पे कुछ भी नहीं करना है। So that's all for this particular update for the PAN 2.0। अभी आपके स्क्रीन पे है कुछ कोर्सेज फॉर एसएसबी इंटरव्यू, हर महीने हमारे बैचेस बढ़ते आप ज्वाइन कर सकते हैं। Here are the courses for NDA CDS, आप एनरोल कर सकते हैं और जब भी आप एनरोल करें उस टाइम पे discount code that is the warrior ten आप लगाना ना भूलें। जैसे आप इस कोड को यूज करेंगे will be getting the ten percent off on that particular course. So that's all for the day. Thank you so much for watching this video lecture. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और एसएसबी इंटरव्यू, एनडीए, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।